Hello everyone, so आज मैं discuss करूँगी आपसे तीन चीजे, तीन मुद्राएं in fact, जिससे जिन लोगों को बहुत जादा negative विचार आते हैं, एकदम माइन में thoughts stop ही नहीं होते हैं, बहुत जादा आप negative सोचते हैं, क्या होगा, कैसे होगा, क्यों हुआ ऐसा मेरे साथ, future में क्या होगा, जब ऐसे thoughts लगातार आपको परिशान करते हैं, और mind एक जगा stable नहीं रहता है, आपका, thoughtless नहीं रहता है, तो क्या करना चाहिए, और ऐसी stages में, normally, जो problems develop होती हैं, वो होती है, stress, depression, anxiety, insomnia, इन problems से बचने के लिए, या already अगर आपको ये problems start हो चुकी हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, सिरफ तीन दिन की practice से, only three days practice will show improvement in you, and आप इन जो thoughts जो लगातार आपके मन में बने रहते हैं, उसको आप कम कर पाएंगे इन चीजों से, तो पहले जिसको मैं बहुत जादा promote करती हूँ, और हर एक को recommend करती हूँ, वो है belly breathing, normally क्या रहता है कि हम बहुत ही उपर उपर तक सांस लेते हैं, जो कि हमारे lungs तक जाती है, बट हमारा जो normal सांस लेने का way होना चाहिए, जैसे एक बच्चा सांस लेता है, आपने कभी छोटे बच्चों को जो पैदा होते हैं, देखा है, वो कभी भी lungs तक अपनी सांस नहीं लेके जाते हैं, वो हमेशा navel तक अपनी सांस को ले कर जाईए नेवल तक ब्रीट करने के बहुत फायदे होते हैं जो हमारी सांसे हैं हमारी माइंड से जुड़ी होती हैं हमारे थोट से जुड़ी होती हैं तो जितनी सांसे गहरी होंगी लंबी होंगी उतना ही मन शांत रहेगा और जितनी सांसे आपकी उथली होंगी उतना ही म और विचार आपके अशान्त होंगे तो कोशिश करिए हमेशा बेली ब्रीधिंग करने की हमेशा पेट तक सांस लेकर जाईए जब आप इसकी प्राक्टिस करेंगे रोज दस मिनट निकाल कर पहले ही करना शुरू करिए फिर धीरे धीरे आप देखेंगे की नॉर्मल आपका जो way of breathing है वो change होना start हो जाएगा और इसी तरीके से आपके mind के thoughts भी change होने शुरू हो जाएगे जो second मुद्रा है उसको हम खेचरी मुद्रा बोलते हैं खेचरी मुद्रा में हम क्या करते हैं अपनी tongue का use करते हैं और उसको उपर तालू से लगाते हैं जो की कुछ इस तरह होती है ऐसे जीप को तालू से लगा के रखना जब आप इस मुद्रा का use करते हैं तो आपका जो energy का flow है जो crown से आ रहा होता है वो बढ़ जाता है आपके अंदर एक ब्रहम रस उतरना शुरू हो जाता है कई लोग इसको महसूस भी करेंगे जिनका crown थोड़ा सा active होता है वो महसूस करेंगे कि मीठा मीठा सा स्वाद आना शुरू हो जाएगा आपको मू के अंदर तो इसको हम ब्रहम रस बोलते हैं जो की आपके crown से आता है जो के divine energy होती है जब यह होता है तो आपके अंदर positivity का flow बढ़ना शुरू हो जाता है जैसे ही आपके अंदर positivity का flow बढ़ेगा वैसे ही negativity के लिए कोई जगा नहीं होगी जितना आप इस मुद्रा को कर सकें आप वो ज़रूर करिए धीरे धीरे इसको practice करना शुरू करिए खेचरी मुद्रा सिरफ तीन दिन में ही results देती है तो ये भी मैं बहुत recommend करूंगी कि आप खेचरी मुद्रा ज़रूर करिए जीप को तालू से लगा कर रखिए इसको करते हुए आप बैठना नहीं है या एक कोई fix इसका way नहीं है करने का आप चलते फिरते जब मर्जी इसको कर सकते है Another is ज्यान मुद्रा ज्यान मुद्रा बहुत ही अच्छी मुद्रा है इसको 24 by 7 लगाया जा सकता है मतलब जितनी देर मर्जी आप इस ज्यान मुद्रा को लगा कर रखिए ये हमारा वायू और अगनी तत्व को कंट्रोल करता है बॉडी में तो जब हमारे वायू और अगनी तत्व बैलन्स होते हैं तो हमारा मन शांत रहता है हमारे जो उल्टे सीधे विचार हैं हमारे मन में वो आप देखेंगे कि कही न कहीं आपके बंद हो जाएंगे होने तो रात को एक बार ज़रूर कोशिश करिए अपने हाथ पर टेप लगा कर रखिए इस मुद्रा में और ज़रूरी नहीं है कि इसको आप ऐसे करके ही बैठें आप ऐसे भी सकते हैं अपने हाथ आप जैसे मर्जी रख सकते हैं आप घर में काम कर रहे हैं टीवी देख रहे हैं बस लगातार आप इस मुद्रा को लगा कर रखिए ये मुद्रा हमारी concentration power बढ़ाती है हमारी memory power बढ़ाती है आप देखेंगे नॉर्मली जब meditation के pose आपको दिखाये जाते हैं या कहीं भी आप देखेंगे तो नॉर्मली ज्यान मुद्रा लगी होती है उसमें तो ये मुद्रा मन को बहुत जादा शांत करती है तो ये तीन मुद्राएं हैं इनको आप अगर use करेंगे ये continuously use करेंगे जिनको बहुत जादा problem है वो तीन दिन से जादा लग सकते हैं उनको बट तीन दिन के अंदर ही आपको इनका effect दिखना शुरू हो जाएगा so I hope कि जिन लोगों को बहुत जादा negative thoughts की problem है वो इसको एक बढ़ ट्राइ जरूर करेंगे and इसके results जरूर और जरूर मिलते हैं so do try this mudra and ये तीनों mudra लगाईए आप तीन दिन तक जरूर practice करिये इसकी and do give your feedback so thank you so much